नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ गजाला प्रवीण। अक्सर जानवरों के साथ हिंसा की खबरें आती रहती हैं। एक बार फिर Punjab के patiala से बेजुबान के साथ क्रूरता की हदें पार करने का मामला सामने आया है। दरअसल दो बेरहम महिलाओं ने एक Dog को स्कूटी से बांध दिया और फिर उसे कई किलोमीटर तक घसीटा, जिससे Dog की मौत हो गई। ये घटना patiala के सेंचुरी एनक्लेव की बताई जा रही है। घटना का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। एनजीओ कार्यकर्ता सुषमा सिंह राठौर की ओर से 20 जून की शाम करीब 6:15 बजे पुलिस को सूचना मिली थी कि the new century enclave के पास दो अज्ञात महिलाएं अपनी स्कूटी के पीछे एक कुत्ते को रस्सी से बांधकर घसीट रही हैं। शिकायतकर्ता अपने साथियों के साथ मौके पर पहुंची और अज्ञात महिला को रोका तो आरोपी महिला ने कुत्ते की रस्सी खोल दी और लोगों की भीड़ को देखकर मौके से फरार हो गई। वहीं इलाज के दौरान 24 जून को कुत्ते की मौत हो गई। पुलिस ने एनजीओ कार्यकर्ता की शिकायत पर दो अज्ञात महिलाओं के खिलाफ मामला दर्ज किया है। दोनों महिलाओं के खिलाफ पशु क्रूरता निवारण अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया है। वहीं पुलिस ने कुत्ते को स्कूटी से बांधकर घसीटने वाली आरोपी दोनों महिलाओं को गिरफ्तार कर लिया है। संदिग्धों की पहचान patiala के अब लोवाल गांव के पास आदर्श नगर इलाके की रहने वाली निवासी के रूप में हुई है। दोनों संदिग्धों को तत्काल जमानत पर रिहा कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक महिलाओं ने खुलासा किया कि कुत्ता हिंसक हो गया था। उन्होंने दावा किया कि इसने उनके घर पर एक बच्चे पर हमला किया था। वहीं सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद महिलाओं द्वारा की गई हैवानियत को लेकर लोगों में काफी गुस्सा है। बता दें, ये पहला मौका नहीं है जब किसी शख्स ने कुत्ते के साथ क्रूर बर्ताव किया है। इससे पहले Punjab के patiala में एक व्यक्ति ने राइफल से कुत्ते को गोली मार दी थी, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई थी। वहीं patiala के ही थाना अर्बन एस्टेट में एक व्यक्ति ने गली में बैठे कुत्ते पर कार चढ़ाकर उसे मौत के घाट उतार दिया था। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।